राजस्थान कॉरपोरेशन डेयरी फेडरेशन के अंदर जो पाँच सौ छियासी पदों के ऊपर वैकेंसी निकाली गई थी, उसमें एक बार फिर उसके साक्षात्कार यानी कि उसके इंटरव्यूज़ पे यहाँ पे विवाद देखने को मिला। अगर ये विवाद की बात करें तो इसमें जो मेन विवाद यहाँ पे रहा कि जो महिला कैंडिडेट की जो वैकेंसीज थी उसके ऊपर पुरुष यानी कि मेल कैंडिडेट को यहाँ पे इंटरव्यूज़ के लिए बुलाया गया। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए था क्योंकि वैकेंसी जो थी वो फीमेल कैंडिडेट इंटरव्यूज़ बेस्ड थी, तो यहाँ पे मेल कैंडिडेट नहीं बुलानी चाहिए थी। सबसे बड़ा विवाद जो है अब यहाँ पे नया यहाँ पे ये देखने को मिला। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं हुआ RCDF के साथ में, ऐसा पहले भी यहाँ पे चलता आ रहा है, जिसमें सबसे पहले ये एग्ज़ाम 2 अगस्त को यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से आईबीपीएस जो संस्थान है उसके द्वारा ये लिया गया था। कंप्लीटली बिना मेरिट ही यहाँ पे इसको घोषित कर दिया गया, यानी कि इसकी सूची जारी की गई, जिसमें महिला और पुरुष अभ्यर्थियों को इंटरव्यूज़ के लिए भी यहाँ पे बुला लिया गया। हालांकि वैकेंसीज तो यहाँ पे फीमेल की थी, लेकिन पुरुष अभ्यर्थियों को भी इंटरव्यूज़ के लिए कॉल किया गया। टोटल यहाँ पे देखा जाए तो एक सौ चौवन अभ्यर्थियों को यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए कॉल किया गया था, जिसके अंदर अगर विवाद की बात करें तो यहाँ पे प्लांट ऑपरेटर, यहाँ पे इसमें एक वैकेंसी थी प्लांट ऑपरेटर की सेकंड के लिए। तो इसके अंदर जो इंटरव्यूज़ होने थे, इसके अंदर इंटरव्यूज़ के अंदर टोटल 50 अभ्यर्थियों के डीवी के लिए अभ्यर्थियों को बुलाए, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए गए, जिसमें से दो जो वैकेंसीज हैं, पोस्ट जो हैं वो फीमेल कैंडिडेट की थी, यानी फीमेल कैंडिडेट की यहाँ पे पोस्ट थी। कुल मिला के बात ये है, उसके ऊपर अभ्यर्थी जो है मेल कैंडिडेट को इंटरव्यूज़ के लिए बुला लिया गया। हालांकि ये वैकेंसी तो फीमेल के लिए रिजर्व थी, तो मेल कैंडिडेट को यहाँ पे इंटरव्यूज़ के लिए कॉल क्यों किया गया? तो यही घोटाला यहाँ पे सबसे बड़ा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा इस वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप्स में या फिर अपने एलाइट्स फ्रेंड्स को यहाँ पे इसको शेयर करें, ताकि इसी प्रकार की भर्तियों का जो विवाद है वो सभी अभ्यर्थियों को पता लग सके और इसके बेस में हम आगे भी इस प्रक्रिया को बढ़ा सकें। तो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे आज की न्यूज़पेपर के माध्यम से मैं आपको यहाँ पे इसको रेफरेंस बनाते हुए डिस्कस कर रहा हूँ। तो चलिए नेक्स्ट बात करें इसके न्यूज़पेपर में जो ये न्यूज़ हाल ही में पब्लिश की गई है। तो स्क्रीन पे आप लोग न्यूज़पेपर देख ही पा रहे हैं, जिसमें RCDF यानी कि राजस्थान कॉरपोरेशन डेयरी फेडरेशन के अंदर टोटल पाँच सौ छियासी पदों के ऊपर जो वैकेंसी निकाली गई थी, हाल ही में इंटरव्यूज़ के लेके विवाद यहाँ पे छिड़ा हुआ है। भर्ती घोटाले की अगर बात करें तो इंटरव्यूज़ में फीमेल पद के लिए पुरुष अभ्यर्थियों को बुलाना यही सबसे बड़ा आज के इस टॉपिक का विवाद है। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी RCDF कंटिन्यू बिना मेरिट सूची घोषित करना सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पे बताया जा रहा है। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं राजस्थान कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन में पाँच सौ छियासी पदों के ऊपर भर्ती निकाली गई थी। गड़बड़ी थमने का नाम यहाँ पे नहीं ले रही। लगातार पहली कंपनी अधिकारियों को मिली भगत से सात सेंटरों से एक सौ पच्चीस, सॉरी, एक सौ चौवन अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए गए। साथ ही पूरी परीक्षा के विवाद में इसको इस आधार पर डाल दिया, जो कि एक सौ चौवन अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट बुलाने के उपरांत। उसके बाद में अब यहाँ पे देखा जाए तो प्लांट ऑपरेटर द्वितीय के पद के ऊपर दस्तावेज वेरिफिकेशन के लिए टोटल 50 अभ्यर्थियों को बुलाए गए।
यानी 50 से अधिक अभ्यर्थियों को बुलाए गए। साथ ही यहाँ पे दो महिला पदों के ऊपर पुरुष अभ्यर्थियों को यहाँ पे इंटरव्यूज़ के लिए बुलाया गया। हालांकि ये एक बड़ा विवाद का विषय है जिसमें पुरुषों को यहाँ पे एटलीस्ट नहीं बुलाना चाहिए था, क्योंकि ये तो पोस्ट ही फीमेल्स कैंडिडेट की थी। उसके बाद में ऐसे में अब अधिकारियों की लापरवाही की वजह से दो महिलाओं का चयन होने के होने से रुक गया, क्योंकि यहाँ पे पुरुष महिलाओं की जगह यहाँ पे पुरुष को यहाँ पे रिप्लेस कर दिया गया उसकी जगह। ये पुरुष जैसे ही अधिकारियों के सामने दस्तावेज वेरिफिकेशन के लिए पेश हुए तो सूची में महिलाओं के पद आरक्षित थे। मामला सामने आने के बाद दस्तावेज वेरिफिकेशन के लिए आए लोगों ने हंगामा भी किया कर दिया इस बात पे, क्योंकि यहाँ पे तो फीमेल कैंडिडेट का था ना इंटरव्यूज, तो वो मेल कैंडिडेट यहाँ पे इंटरव्यूज के लिए जा रहे थे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आए हुए थे, तो उन्हीं को देख यहाँ पे ये हंगामा अभ्यर्थियों के द्वारा कर दिया गया। दोनों अभ्यर्थियों को अधिकारियों ने दस्तावेज वेरिफिकेशन से बाहर भी कर दिया। उसके बाद में इस परीक्षा का आयोजन जो है 2 अगस्त 2021 को ऑनलाइन माध्यम से आईबीपीएस संस्था के द्वारा करवाया गया था। इसके बाद बिना मेरिट सूची जारी करना अभ्यर्थियों को सबसे बड़ा विवाद यहाँ पे, साथ ही दस्तावेज वेरिफिकेशन के लिए उनको बुला लेना, साथ ही अब यहाँ पे महिला पदों के ऊपर चयनित अभ्यर्थी जो कि पुरुष को यहाँ पे बुलाया गया। 24 नंबर पर अगर बात करें तो मंजीत सिंह है और 44 नंबर पे राम सिंह यादव, इनको यहाँ पे महिला पोस्ट के लिए इंटरव्यूज़ के लिए कॉल किया गया था। साथ ही इससे पहले भी यहाँ पे काफ़ी लेवल की यहाँ पे गड़बड़ी देखने को मिली है, जिसमें एक ही सेंटर के अभ्यर्थियों का सिलेक्शन ने भर्ती पर एक बड़ा सवाल यहाँ पे खड़ा कर दिया। साथ ही सेंटर नंबर 142 में से 38 स्टूडेंट, सेंटर एक सौ बावन से आपके 20 स्टूडेंट, इसी प्रकार से सेंटर एक सौ बयासी से 12 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन इसमें देखने को मिला। साथ ही वहीं 2 अगस्त को हेल्पर पद की बात करें तो इसके लिए भी परीक्षा का आयोजन यहाँ पे करवाया गया। इसमें सेंटर नंबर 142 से 25 अभ्यर्थी, सेंटर नंबर एक सौ बावन से 11 स्टूडेंट का सिलेक्शन यहाँ पे इसमें देखने को मिला। साथ ही इसी प्रकार से 16 अगस्त को इलेक्ट्रिशियंस पद के ऊपर वैकेंसीज के लिए यहाँ पे भर्ती करवाई गई थी। इसमें भी एक सेंटर नंबर से 10 अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ। साथ ही 25 अगस्त को आयोजित अकाउंटेंट की भर्ती सेंटर 146 से 38 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ। इसी प्रकार से आप देख पा रहे हैं एक सौ चौवन अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था RCDF 586 पदों के ऊपर। तो यहाँ से आप देख सकते हैं सिंगल सेंटर से इतने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होना एक बहुत ही बड़ा यहाँ विवाद का विषय बना हुआ है, जो कि हाल ही में एक नया विवाद आप देख ही पा रहे हैं प्लांट ऑपरेटर का सेकंड इंटरव्यूज के ऊपर यहाँ पे खड़ा हो गया, जिसमें महिला पदों के ऊपर फीमेल को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बुलाना ये बहुत बड़ा यहाँ पे मुद्दा है। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इस प्रकार के मुद्दे को पता लग सके और हम इसी की रेफरेंस बना के इसी इसी प्रकार के वीडियोस को रेफरेंस बना के आगे इस प्रक्रिया को बढ़ा सके। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। किसी प्रकार का कंफ्यूजन क्यों रही है कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, धन्यवाद।